क्या आपको पता है कि कुछ लोग गोरे और कुछ लोग काले क्यों हैं? चोट लगने के बाद बनने वाली त्वचा पर रोम और पसीना नहीं बनता। त्वचा काली क्यों हो जाती है? सब जानेंगे इस वीडियो में, बस एंड तक बने रहना। एक, त्वचा skin मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग है। दो, त्वचा का वैज्ञानिक नाम क्यूटेनियस मेम्ब्रेन है। तीन, मानव त्वचा के वर्णक मेलानिन द्वारा ये तय होता है कि त्वचा का रंग काला होगा या गोरा। त्वचा के गहरे रंग का अर्थ है कि त्वचा में मेलेनिन की मात्रा अधिक है। हल्के रंग की त्वचा का अर्थ है कि हल्की त्वचा में मेलानिन की मात्रा कम है। चार, मेलेनिन का निर्माण और वितरण टेंटिकल शेप्ड सेल्स द्वारा किया जाता है, जिसे मेलेनोसाइट्स कहा जाता है। मेलानोसाइट्स की संख्या सभी मनुष्यों में समान होती है, लेकिन इन कोशिकाओं द्वारा उत्पादित मेलेनिन की मात्रा भिन्न भिन्न होती है। पाँच, मेलेनिन के दो अलग अलग प्रकार हैं, यूमेलानिन और फोमेलानिन। यूमेलानिन का रंग काला या गहरा भूरा होता है और फोमेलानिन लाल या पीले रंग का होता है। छह, कभी कभी ऐसी मेडिकल कंडीशन भी होती है जिसमें व्यक्ति में मेलानोसाइट्स नहीं पाया जाता। इसे एल्बिनिज्म कहा जाता है। लगभग एक लाख में से केवल एक व्यक्ति ही एल्बिनिज्म से पीड़ित होता है। सात, मानव शरीर की खाल को किसी समतल स्थान पर फैलाने पर वह बीस वर्ग फीट तक फैल जाएगी। आठ, हमारे शरीर की सबसे पतली त्वचा आंखों की होती है और सबसे मोटी त्वचा तलवों की होती है। नौ, त्वचा तीन अलग अलग परतों से बनी होती है। सबसे बाहरी परत एपिडर्मिस, मध्य परत डर्मिस और आंतरिक परत सबक्यूटिस कहलाती है। दस, त्वचा कोशिकाओं को ऑक्सीजन और रक्त पहुंचाने के लिए ग्यारह मील रक्त वाहिकाएं पूरे त्वचा में फैली हुई हैं। ग्यारह, एक सामान्य मानव की त्वचा में लगभग तीन सौ मिलियन कोशिकाएं होती हैं। त्वचा के प्रति वर्ग इंच में लगभग उन्नीस मिलियन कोशिकाएं होती हैं। बारह, त्वचा में मौजूद पांच तरह के रिसेप्टर्स दर्द से लेकर छूने तक की समस्त जानकारी दिमाग तक पहुंचाते हैं। तेरह, लिपिड नामक एक विशेष प्रकार के प्राकृतिक वसा के कारण त्वचा की बाहरी परत स्वस्थ और नम रहती है। शराब और डिटर्जेंट लिपिड को नष्ट करते हैं। चौदह, त्वचा के स्पर्श रिसेप्टर्स, जिसे मीसनर कॉर्पस सेल कहा जाता है, बहुत संवेदनशील होते हैं। जीभ, होंठ, हथेलियों, उंगलियों, लिंग और निपल्स के स्पर्श रिसेप्टर्स सबसे ज्यादा संवेदनशील होते हैं, जहां बीस मिलीग्राम के मामूली दबाव पर ही वे तेजी से प्रतिक्रिया करते हैं। पंद्रह, गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त हो जाने पर त्वचा खुद को ठीक करने के लिए इसका टिश्यू का निर्माण करती है, जो सामान्य skin टिश्यू से अलग होता है क्योंकि उसमें बाल और पसीने की ग्रंथियों नहीं होती। सोलह, यदि त्वचा के किसी स्थान पर बार बार दबाव या रगड़ पड़े तो वह उस स्थान पर मोटी और कठोर हो जाती है, जिसे कैलस कहते हैं।